So hi guys, Adarsh here. आज मैं एक ऐसे कॉलेज के बारे में बात करने वाला हूं। हर साल जब भी NIRF Ranking निकलती है ना, तो सारे ही लोग अचंभित हो जाते हैं कि ये कॉलेज अंडर 50 लगातार 3-4 सालों से कैसे आ रहा है। आज मैं जिस कॉलेज की बात करने वाला हूं वो एक नॉर्थ ईस्ट में छिपा एक ब्यूटीफुल जेम है जो कि स्लाइटली अंडररेटेड है, बट इसमें कुछ प्रोज भी है, कुछ कॉन्स भी है, बहुत सारी चीजें हैं जानने के लिए। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं NIT Silchar के बारे में। काफी ब्यूटीफुल सा Campus है, एक एक चीज हम लोग अच्छे से जानेंगे। और हाँ, कॉलेज रिव्यूज की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार। और मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, जहां पे जाके आप लोगों को NIT Silchar के बारे में जो लेटेस्ट डिटेल्स है वो भी आप लोगों को हमेशा मिलती रहेंगी। आप एक साल के बाद भी वीडियो देखेंगे तो भी आप लोगों को वहां पे, अ, लेटेस्ट डिटेल्स मिलेंगी। और कॉलेज रिव्यूज की प्लेलिस्ट की भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है, वहां से जाके आप लोग जो भी और भी कॉलेज की अगर आप रिव्यूज देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। और कमेंट में मुझे आप जरूर बताइएगा कि आगे कौन से कौन से कॉलेज के ऊपर मैं रिव्यू लेके आऊं। तो अगर मैं NIT Silchar की बात करूं यार, तो Estd है इसका 1967, तो काफी ज्यादा पुरानी कॉलेज है। अब जब कॉलेज पुराना है तो यहाँ पे दो चीजें आती हैं, पॉजिटिव भी आती है, निगेटिव भी आती है। पॉजिटिव ये है कि पुरानी कॉलेज होने की वजह से एलुमनी नेटवर्क बहुत ही शानदार है, तो अगर आप हायर स्टडीज करना चाहो या फिर किसी प्रोजेक्ट में किसी सीनियर की अगर आप लोगों को हेल्प चाहिए तो बहुत आसानी से और बहुत अच्छे ढंग से आप लोगों को मिल जाएंगे। और कहीं ना कहीं Placement में भी आप लोगों को बहुत ज्यादा मदद मिलने वाला है। और निगेटिव क्या होती है? निगेटिव ये होती है कि यार कॉलेज क्योंकि बहुत ज्यादा पुरानी है तो Hostel या फिर बिल्डिंग वगैरह जो होंगी, आप, अ, नए कॉलेजेस के हिसाब से देख लें या फिर प्राइवेट कॉलेजेस के हिसाब से अगर कंपेयर करेंगे तो स्लाइटली आप लोगों को डाउन साइड वहां पे दिखेगा। ठीक है, अगर मैं कॉलेज की बात करूं तो ये गवर्नमेंट कॉलेज है जो आप लोगों को पता ही होगा। और NIRF Ranking की अगर मैं बात करूं, 2022 की अगर मैं NIRF Ranking की बात करूं तो वो थी engineering कैटेगरी में 38, बिलो 40 है, ध्यान रखिएगा इस बात को। रिसर्च में 50 और ओवरऑल इसकी Ranking थी 76। वहीं अगर आप 2021 की Ranking देखेंगे तो engineering में इसकी Ranking थी 48 और अगर आप 2020 की अगर Ranking देखेंगे तो it was 46। तो लगातार 3-4 सालों से अगर आप देखेंगे तो इसकी NIRF Ranking कहीं ना कहीं अंडर 50 रही है। तो कुछ ना कुछ कॉलेज के अंदर जरूर अच्छा चल रहा होगा, कहीं ना कहीं रिसर्च वर्क बहुत अच्छा चल रहा होगा कॉलेज में, Placement काफी अच्छी हो रही होगी और स्टूडेंट क्वालिटी जो कॉलेज में पहुंच रहे हैं कहीं ना कहीं उसमें बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट आया होगा। इसी वजह से इस कॉलेज की NIRF Ranking में इतना ज्यादा छलांग आप लोगों को देखने को मिल रहा है। ये कॉलेज हमारा Silchar में है जो कि ASSAM में है। अब जब मैं Silchar और ASSAM की बात कर रहा हूं तो काफी सारे बच्चों के अंदर मिसकंसेप्शन आ जाता है कि भैया ये तो नॉर्थ ईस्ट है, तो उसको हम लोग ना कभी-कभी ऐसा समझने लगते हैं कि वो हम लोगों के देश में इंक्लूडेड ही नहीं है, बल्कि ऐसा नहीं है। आप NIT Silchar जाओगे, आप Silchar जाओगे, आप ASSAM जाओगे, बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है और आप लोगों को बहुत ज्यादा प्यार वहां पे मिलने वाला है और कोई दुविधा, कोई समस्या आप लोगों को वहां पे नहीं आने वाली। तो देखो यार, बीई बीटेक तो आप लोगों को ऑफर किया ही जाता है, साथ में आप लोगों को अगर एमई एमटेक अगर आप करना चाहते हो तो वो भी Courses अवेलेबल है। एमबीए, एमएससी, पीएचडी, ये सारे Courses आप लोगों के लिए अवेलेबल है। अगर मैं बीटेक की बात करूं तो 75% क्राइटे-, क्राइटेरिया आप लोगों के लिए रहता है। क्लास ट्वेल्थ में आप लोगों की 75% होनी चाहिए। और, अ, इस कॉलेज में एडमिशन के लिए आप लोगों को ऐसा जरूरी नहीं है कि आप जेईई एडवांस ही क्रैक करें, आप लोगों को jee mains क्रैक करके फिर josaa काउंसलिंग या फिर CSAB काउंसलिंग के थ्रू गुजरना पड़ता है और आप लोगों की यहाँ पे एडमिशन हो जाती है। सिमिलरली अगर एमई एमटेक के लिए अगर आप बात करेंगे तो ग्रेजुएशन और गेट सीएमटी के थ्रू आप लोगों की एडमिशन होती है। और बाकी सारे Courses के बारे में यहाँ पे दिया गया है, एक बार चाहें तो आप पॉज करके देख सकते हैं। तो देखो यार, NITs और IITs के बारे में मैं बार बार कहता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे एक तो फीस थोड़ी सी कम होती है, दूसरी चीज ये है कि अगर आप स्लाइटली, ऐसे बैकग्राउंड से आ रहे हैं जहाँ पे आपकी पेरेंट की इनकम कम है, तो आप लोगों को स्कॉलरशिप बहुत ही ईजिली मिल जाती है। अगर आप यहाँ पे Fee Structure देखेंगे तो एक सेमेस्टर का फीस आप लोगों को दिखा है 80,370 और ये फर्स्ट सेमेस्टर की फीस है, जिसमें आप लोगों को कुछ ना कुछ रिफंडेबल अमाउंट भी होता है जो कि आप, जो कि आप लोगों को आफ्टर ग्रेजुएशन आप लोगों को रिफंड हो जाता है, या फिर वन टाइम फी भी होता है जो कि आप लोगों को फर्स्ट सेमेस्टर में लगता है। अगर आप Hostel Fee देखेंगे तो 28,630 है, जिसमें भी कुछ आप लोगों का रिफंडेबल अमाउंट है जो कि आप लोगों को बाद में मिल जाने वाला है। ओवरऑल अगर आपकी पेरेंट की इनकम 1 लाख से कम है तो 100% फी वेव हो जाएगा। अब 100% फी वेव हो जाएगा, इसका मतलब ये है जो आप लोग इंस्टीट्यूशन फी यहाँ पे देख रहे होंगे तो आप लोगों को वहाँ पे एक ट्यूशन फी दिख रहा होगा कॉलम, तो ट्यूशन फी 100% ऑफ हो जाता है। हमेशा याद रखिएगा, स्कॉलरशिप आप लोगों को जब भी मिलेगा वो ट्यूशन फी के ऊपर मिलता है, ट्यूशन फी ना कि ओवरऑल फी के ऊपर, ध्यान रखिएगा इस बात को। और अगर आप लोगों की पेरेंट की इनकम 1 लाख से 5 लाख के बीच में, इन दैट केस आप लोगों को फॉर एग्जांपल यहाँ पे 62,000 जो फीस दिखा रहा है तो आप लोगों की फीस लगेगी 1/3। इसका मतलब क्या है, आप 62,000 को 3 से डिवाइड कर लीजिए, अप्रॉक्सीमेटली 20-21,000 आप लोगों को लगेगा ट्यूशन फी। और अगर आप लोगों की पेरेंट की इनकम 5 लाख से ज्यादा है फिर आप लोगों को 100% फी वो पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं Campus के बारे में, जो कि इसका सबसे ज्यादा हाईलाइटेड, हाईलाइटेड पॉइंट है। तो NIT Silchar 625 एकड़ में फैला हुआ है, तो one of the biggest NITs of India आप लोग कह सकते हैं कि ये कॉलेज है। या फिर अगर आप इंडिया में जितने भी सारे कॉलेजेस हैं, अगर सारे ही कॉलेजेस की Campus अगर आप निकाल के देखेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि टॉप 30 टॉप 40 जो बिगेस्ट कैंपसेस इन इंडिया होंगी, खास करके engineering में, उसमें ये कॉलेज जरूर से जरूर शुमार होगा। 625 एकड़ की, एकड़ की, आ, आ, बहुत ही बड़ी campus, green campus, full of lakes and ponds. तो यहाँ पे आप लोगों को छोटे-छोटे रिवर्स, छोटे-छोटे रिवर्स तो नहीं बोलूंगा, छोटे-छोटे लेक्स मिलेंगे, छोटे-छोटे पॉन्ड्स मिलेंगे, जो कि कहीं ना कहीं बहुत ही ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन हो सकता है पढ़ने के बाद जाके वहां पे आराम करने के। तो SILCHAR का यार वेदर काफी ज्यादा ब्यूटीफुल होता है, काफी लोगों को ये वेदर बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है और कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं यार जिनको ये वेदर पसंद ना आए। जब मैं Campus की बात कर रहा हूँ तो Campus और वेदर का कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कनेक्शन तो होता ही है। तो यहाँ पे आप लोगों को बारिश, मोस्ट ऑफ द सीजन्स आप लोगों को बारिश देखने को मिलते हैं, तो कुछ लोगों को ये चीजें पसंद आ सकती है, कुछ लोगों को ये चीजें पसंद नहीं आती। ASSAM को लोग रिलेट करते हैं ASSAM के फ्लड की वजह से, हर साल फ्लड आता है और सारी चीजों को बहा के लेके जाता है, बट Campus में कोई बहुत बड़ा आप लोगों को आ, क्या बोलते हैं, एक तरीके से फर्क या फिर बहुत ज्यादा इंपैक्ट यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। ये मिसकंसेप्शन है कुछ, कुछ लोग। Infrastructure में देखेंगे तो बॉयज Hostel कुल 8 बॉयज Hostel है, गर्ल्स Hostel की बात करें तो 3 गर्ल्स Hostel है आप लोगों की। मेडिकल फैसिलिटीज आप लोगों को मिल जाती है, जिम आप लोगों को कॉलेज के अंदर मिल जाता है। अगर आप जिम इंथुजियास्ट हैं, आप लोगों को जिम करना पसंद है तो आप लोग कॉलेज के अंदर ही आप लोग कर सकते हैं। इसके साथ साथ लाइब्रेरी, एक समय ऐसा था जब यहाँ की लाइब्रेरी को one of the biggest digital library कहा जाता था, जहां पे 1 लाख से भी ज्यादा फिजिकल और डिजिटल इन दोनों ही बुक्स को मिला के ऐसे संग्रह थे 1 लाख से भी ज्यादा, जो कि बहुत ही कम कॉलेज ऐसे इंडिया में, मुश्किल से मुझे लगता है कि 10-15 ऐसे कॉलेज होंगे या 20 ऐसे कॉलेज होंगे जहां पे इतना बड़ा लाइब्रेरी आप लोगों को देखने को मिलता है। साथ ही साथ आप लोगों को स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मिल जाता है, आईटी Infrastructure जहां पे कंप्यूटर, बड़े-बड़े कंप्यूटर्स आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जहां पे आप लोग प्रोजेक्ट वर्क वगैरह कर सकते हो।
हायर प्रोजेक्ट वर्क वगैरह कर सकते हो, रिसर्च आप लोग कर सकते हो। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पे कैफेटेरियाज मिल जाएंगे, ऑडिटोरियम्स मिल जाएंगे। अब क्योंकि यार कॉलेज बहुत ज़्यादा पुराना है तो यहाँ पे सारी चीज़ें कंस्ट्रक्टेड है। हाँ, कुछ नए न्यू कंस्ट्रक्शन अगल बगल में चल रहे होंगे, लेकिन बाकी सारी चीज़ें जो होती है काफ़ी सारे न्यू जनरेशन IITs या फिर NITs में आप लोगों को देखने को मिलता है कि आधी कॉलेज बनी हुई है, आधी कॉलेज बनी ही नहीं है। तो यहाँ पे ये चीज़ आप लोगों को नहीं मिलेगा, सारी चीज़ें बनी बनाई आप लोगों को मिलेंगी। हाँ, थोड़ा सा कंडीशन हो सकता है कि पुराना आप लोगों को देखने को मिले, बट हर, हर एक चीज आप लोगों को कैंपस के अंदर वो मिलेगा। अब मैं Hostel और Mess की बात करूं तो Hostel देखो यार, बेसिकली यहाँ पे 8 बॉयज Hostel है और 3 गर्ल्स Hostel है। इग्नोर कीजिएगा, 1000 से भी ज्यादा बेड्स है अकोमोडेट करने के लिए बॉयज और गर्ल्स को, 1000 से भी ज्यादा है ना। और स्लाइटली थोड़ा सा यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस होता है, आप ऐसा नहीं कि कभी भी Hostel के अंदर जा सकते हो और कभी भी Hostel के बाहर जा सकते हो। तो और जितने भी हॉस्टल्स होंगे यार, सारे हॉस्टल्स के लिए इंडिविजुअल Mess फैसिलिटीज दी गई है, चाहे वो बॉयज Hostel हो फिर वो चाहे गर्ल्स Hostel हो, ठीक है। और हाँ, Hostel की कंडीशन जैसे कि मैंने पहले ही कहा यार, आप लोग ऐसा एक्सपेक्ट मत कीजिएगा कि एकदम लग्जरी होटल 5 स्टार Hostel आप लोगों को मिले, लेकिन हाँ डिसेंट एक Hostel है, साफ सुथरा Hostel आप लोगों को देखने को मिलेगा, चाहे वो फिर वॉशरूम हो, चाहे वो फिर बाथरूम हो, या फिर आप लोगों का रूम हो, या फिर जो बालकोनी वगैरह मिलेगा, डिसेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। You can't expect it as a new generation IITs, but फिर भी बात कंडीशन काफ़ी अच्छी है वहाँ की। और Mess फैसिलिटीज जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा, तो वेज और नॉन वेज दोनों ही चीज़ें अवेलेबल हो जाती है। 4 टाइम आप लोगों को बेसिकली खाना मिलता है, जो कि फीस के हिसाब से अगर देखें तो बहुत ही बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब कुछ NITs या कुछ IITs ऐसे भी है जहाँ पे यार नॉन वेज ऑफर नहीं की जाती है, तो जो बच्चे नॉन वेज लवर हैं तो उनके लिए nit कहीं ना कहीं ठीक होगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों ही चीज़ें आप लोगों को ऑफर की जाती है। सुबह आप लोगों को वही स्नैक्स या फिर ब्रेकफास्ट के साथ स्टार्ट होगा, जहाँ पे ब्रेड, ऑमलेट या फिर एग या फिर मिल्क, चना, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। उसके बाद आप लोगों का लंच होगा, जहाँ पे आप लोगों को डिफरेंट वैरायटीज ऑफ खाना, जो कि आप लोगों को यहाँ पे लिस्ट दिख रहा होगा, उस हिसाब से आप लोगों को वो चीज़ें खाना वो मिल जाने वाला है। तो ये NIT Silchar का Cutoff. तो NIT Silchar का मैंने यहाँ पे सबसे पहले 2022 का Cutoff दिखाया, इसके बाद हम लोग 2021 की Cutoff के ऊपर बात करेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा कुछ ऐसे NITs होते हैं जहाँ पे होम स्टेट और अदर स्टेट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। उनमें से एक कॉलेज या फिर स्टेट आता है हमारा ASSAM, या फिर उसमें से एक कॉलेज हमारा आता है NIT Silchar, जहां पे आप लोगों को होम स्टेट और अदर स्टेट में बहुत ही ज्यादा मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। अगर आप होम स्टेट मेल कैटेगरी की सिविल engineering में देखें तो Cutoff क्या गई थी, sixty eight, sixty four thousand, approximately sixty five thousand, and for male category other state student forty six thousand. Difference कितना आ गया, तकरीबन अठारह उन्नीस हजार या फिर सत्रह हजार या पंद्रह हजार से ज्यादा का डिफरेंस आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिला, which is a very huge huge thing, ठीक है। तो और भी देखिए कंप्यूटर साइंस में देखिए तो कंप्यूटर साइंस में, अब कंप्यूटर साइंस में देखो दस हज़ार ग्यारह हज़ार पे राउंड अबाउट ग्यारह हज़ार पे ये कॉलेज हमारी क्लोज हो गई। तो स्टूडेंट क्वालिटी कहीं ना कहीं कॉलेज के अंदर अच्छी है, दैट्स वाई यहाँ का Placement भी काफ़ी अच्छा मिलता है, जो कि अभी हम लोग थोड़ी देर में बात करने वाले हैं। तो मेल के लिए अगर आप होम स्टेट से हो तो अच्छी बात है 25,000, अगर आप मेल हो अदर स्टेट से हो तो दस ग्यारह हज़ार पे ये क्लोज हो जाता है। वहीं फीमेल के लिए देखें for other, for home state 31,000, for other state 15,000। Similarly यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए electrical engineering, electronics and communication engineering, mechanical और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन engineering के बारे में बताया, आप लोगों को बताऊंगा। उससे पहले आप लोग 2021 की Cutoff देखें तो 2021 और 2022 में अगर आप देखेंगे यार तो 2021 के हिसाब से 2022 की Cutoff थोड़ी सी गिरी है। इसका रीजन ये है कि कुछ अ, जो न्यू ट्रिपल IITs थे वहाँ पे नंबर ऑफ ब्रांचेस बढ़ी है यार, तो बच्चे वहाँ पे कंप्यूटर साइंस या फिर ईसीई ऑप्ट किए। कुछ NITs में भी न्यू ब्रांचेस इंट्रोड्यूस किए गए हैं तो वहाँ पे भी गए और सारे ही NITs वगैरह को अगर आप मिला के देखेंगे तो चार पाँच हज़ार सीटें वो बढ़ी थी। इस वजह से कहीं ना कहीं कॉलेज का जो Cutoff है वो थोड़ा सा वो गिरा है। तो अगर आप Placement देखेंगे यार तो दो हज़ार बीस इक्कीस की अगर आप Placement देखेंगे और दो हज़ार बाईस इक्कीस बाईस की अगर आप Placement देखेंगे तो आप लोग देखिए कि दो हज़ार इक्कीस में जो हाईएस्ट पैकेज था वो अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी टू लाख के करीब था, जो कि बढ़ के दो हज़ार बाईस में चौवालीस लाख हो गया। वही अगर आप एवरेज पैकेज देखेंगे तो तकरीबन साढ़े आठ ले नौ लाख के करीब था हमारा दो हज़ार इक्कीस में, नौ लाख के करीब हमारा एवरेज पैकेज था, जो कि दो हज़ार बाईस में बढ़ के अप्रॉक्सीमेटली साढ़े तेरह लाख हो गया। लेकिन एवरेज पैकेज से हम लोगों को कभी भी एक डिसेंट डेटा या फिर डिसेंट इंफॉर्मेशन कभी भी नहीं मिल पाता। इसके लिए हम लोग मीडियन सैलरी के ऊपर जाएंगे और वहां पे देखेंगे। लेकिन नंबर ऑफ ऑफर्स अगर आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस के हिसाब से दो हज़ार बाईस में, तो नंबर ऑफ ऑफर्स वहां पे थोड़ी से डिक्लाइन होते आप लोगों को नजर आएंगे। इसका कारण ये है कि दो हज़ार इक्कीस में आफ्टर कोविड बहुत सारी कंपनीज ने बहुत ज्यादा मास हायरिंग किया और दो हज़ार बाईस में मास फायरिंग किया। दो हज़ार बाईस हम लोग आते हैं मीडियन सैलरी के ऊपर। इसके ऊपर थोड़ी देर थोड़ी देर पहले मैंने बात आ, किया था कि मीडियन सैलरी हम लोग को एक ज़्यादा अच्छा इंफॉर्मेशन देता है रादर देन एवरेज सैलरी। तो अगर आप मीडियन सैलरी लास्ट तीन साल की देखेंगे तो दो हज़ार बीस की अगर डेटा देखेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली साढ़े छः लाख के करीब, दो हज़ार इक्कीस की अगर आप डेटा देखेंगे तो साढ़े सात लाख के करीब, और दो हज़ार बाईस की अगर डेटा देखेंगे जिसको सबमिट किया गया है फॉर एन आई आर एफ twenty twenty three, जिसको अभी सबमिट किया गया है, अभी वेरीफाई होगा उसके बाद सारी इंफॉर्मेशन आएगी, बट अभी तक जो कॉलेज क्लेम कर रही है वो है इलेवन लाख। अब इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस आ सकती है, हो सकता है कि जब फाइनल डेटा है तो ये डेटा घट के दस लाख हो जाए या साढ़े नौ लाख हो जाए, बट जो कॉलेज ने इंफॉर्मेशन भेजा है वो ग्यारह लाख मीडियन सैलरी, ये कोई छोटी बात नहीं है। इसलिए मैंने कहा कि एक हिडन जेम है जो कि नॉर्थ ईस्ट में है हमारा, जिसको जो कि अंडररेटेड है और कॉलेज कहीं ना कहीं इस कॉलेज को लोग कम तवज्जो देते हैं जस्ट because कि ये हमारा नॉर्थ ईस्ट में है। वो क्या है, वो ये है कि अगर आप इसकी Placement देखेंगे branch wise, computer science decent ninety seven बच्चे रजिस्टर किए, eighty two percent, eighty two बच्चों को Placement लगी, अप्रॉक्सीमेटली नाइंटी, एटी फाइव, नाइंटी परसेंट बच्चों की यहाँ पे जॉब Placement लगी। इलेक्ट्रिकल engineering कोर engineering है, एक सौ छह बच्चे बैठे, fifty four student, just fifty four students. Mechanical में एक सौ दस बच्चे बैठे, सिक्सटी एट स्टूडेंट्स। सिविल में एक सौ तेरह बच्चे बैठे, सेवेंटी स्टूडेंट्स। इलेक्ट्रॉनिक्स में एक सौ बारह बच्चे बैठे, eighty seven students. Electronics and instrumentation में बावन बच्चे बैठे, थर्टी सेवन। तो मुझे ऐसा लगता है कि देखो कोर engineering में क्योंकि कॉलेज बहुत पुरानी है यार, स्लाइटली इससे स्लाइटली बहुत ज़्यादा नहीं, कॉलेज की Placement काफ़ी डिसेंट है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इससे थोड़ा सा बेटर हो सकता था कोर engineering के लिए। आप अगर मुझे कोर engineering के लिए पूछेंगे कि भैया मैं NIT Silchar चूज करूँ, एनआईटी जमशेदपुर चूज करूं, तो मैं आपको बोलूंगा कि आप एनआईटी जमशेदपुर चूज करो over NIT Silchar just for core engineering. अगर आप कोर engineering चूज करना चाहते हैं तो आप एनआईटी जमशेदपुर को चूज कर सकते हैं। मेरे हिसाब से एनआईटी जमशेदपुर की या फिर एमएनआईटी जयपुर भी अगर आप देखेंगे तो वहां की भी कोर engineering की Placement बहुत ही शानदार होती है, सेवन लाख। अगर आप लोगों को Placement के बारे में और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन जानना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर जो मैंने NIT Silchar के लिए मोर इन्फॉर्मेशन करके जो लिंक दिया वहां पर जाके आप लोग देखिएगा, मैंने पूरा रिपोर्ट बनाया है, उस रिपोर्ट को जाके आप लोग वहां से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई Placement की एक मोटा मोटा इंफॉर्मेशन यार कि कितने बच्चों को किस हिसाब से Placement लगा है। दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस में भी एक कंपैरिजन आप लोगों को मिल गया होगा किस तरीके से Placement कॉलेज की हुई है और किस तरीके से इंप्रूवमेंट कॉलेज में आप लोगों को देखने को मिला है। अब हम लोग बात आते हैं वो है फेस्ट के बारे में। तो NIT Silchar में जो फेस्ट होता है आफ्टर आईआईटी गुवाहाटी। मुझे लगता है कि अगर आप नॉर्थ ईस्ट में देखेंगे तो नॉर्थ ईस्ट में आफ्टर आईआईटी गुवाहाटी यहाँ की से यहाँ की जो फेस्ट होती है वो वन ऑफ द बेस्ट आप लोग कह सकते हैं फेस्ट नॉर्थ ईस्ट जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उनको अगर आप देख लें तो। तो यहाँ पे मेजर जो तीन चार इवेंट्स आप लोगों के लिए कराए जाते हैं, इनकैंडेसेंस, दूसरा है हमारा टेक्नोइसिस, तीसरा है हमारा थंडर मार्च और पूसो। तो चार आप लोगों के लिए होता है, जिसमें आप लोगों का टेक फेस्ट भी आ जाता है, जिसमें आप लोगों का कल्चरल फेस्ट भी आ जाता है, जिसमें आप लोगों का बिहू फेस्टिवल भी आ जाता है जिसको सेलिब्रेट किया जाता है, और एक एनुअल मेटल फेस्ट भी किया जाता है जहाँ पे अलग-अलग जगह से बैंड्स बुलाए जाते हैं जो कि परफॉर्म करते हैं हमारे कॉलेज के अंदर, जिसमें आप लोग काफी ज्यादा एंजॉय करने वाले हो। देखो फेस्ट वगैरह जो NITs वगैरह में होती है, IITs वगैरह में होती है, ये बच्चे ऑर्गेनाइज करते हैं बेसिकली, और कहीं ना कहीं बहुत ही डिसेंट लेवल पे, बहुत ही अच्छे लेवल पे, बहुत ही ग्रैंड लेवल पे आप लोगों के लिए करते हैं, है ना। प्राइवेट कॉलेजेस में जनरली क्या होता है कि बहुत ज़्यादा कॉलेज खर्च कर रही होती है, और यहाँ पे बच्चे स्पॉन्सर्स को ढूंढते हैं, बच्चे स्पॉन्सरशिप लाते हैं, बच्चे इवेंट करवाते हैं, कॉलेज का भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहता है। लेकिन यहाँ पे बच्चों को सीखने को बहुत ज़्यादा मिलता है कि कैसे ब्रांड्स को हम लोग लेके आए, कैसे ब्रांड्स बनाएं, किस तरीके से एक इवेंट को किया जाए, किस तरीके से एक इवेंट किया जा सकता है, ऑर्गेनाइज किया जा सकता है। उस चीज़ में कहीं तकलीफें आएंगी, बहुत सारी चीज़ें आएंगी, तो यहाँ पे आप लोग क्लब्स में ज्वाइन हो सकते हो, सोसाइटीज़ में ज्वाइन हो सकते हो, टेक पार्ट कर सकते हो, कल्चरल इवेंट्स में ज्वाइन हो सकते हो। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। आते हैं हम लोग स्पोर्ट्स इंफ्रा के ऊपर, जो कि अगेन एक बहुत ही क्रूशल चीज़ है बहुत सारे बच्चों के लिए। स्पोर्ट्स भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है बहुत सारे बच्चों के लिए। तो स्पोर्ट्स में अगर आप देखेंगे तो 150 मीटर इंटू 90 मीटर, आप लोग सोचिए 150 लंबाई और 90 मीटर चौड़ाई की आप लोगों को ग्राउंड दी गई, जहाँ पे आप लोग फुटबॉल, क्रिकेट ये सारे गेम को वो खेल सकते हैं, ठीक है। हार्ड कोर्ट दिया गया है बास्केटबॉल के लिए, और साथ ही साथ आप लोगों के लिए एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी बनाया गया है जहाँ पे आउटडोर और इंडोर गेम दोनों ही जाके आप लोग खेल सकते हैं। और कहीं ना कहीं फिर आप लोग इंटर NIT वगैरह भी जो गेम होता है उस चीज़ में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और बाकी सारी फैसिलिटीज दी गई है, फिर वो जो भी गेम आप खेलना चाहो वो आप लोग वहां पे जाके आराम से खेल सकते हो। मिथ्स हैं कि नॉर्थ ईस्ट है तो कॉलेज अच्छा नहीं होगा, ज्वाइन नहीं करना है, क्या वो सेफ होगा हमारे लिए, मेरे बेटी के लिए सेफ होगा, मेरा बेटा के लिए सेफ होगा। इट्स हंड्रेड परसेंट सेफ, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा उम्मीद है कि जब आप चार साल में, चार साल के बाद कॉलेज से निकलेंगे तो एक बहुत ही शानदार एक्सपीरियंस के साथ निकलेंगे, बहुत कुछ सीख के निकलेंगे, और फिर आप कहीं ना कहीं दूसरों को वो रिकमेंड भी करेंगे कि कॉलेज बहुत अच्छा रहा था, ठीक है। ओवरऑल नॉन कोर के लिए, कोर, कोर के लिए, कोर के लिए NIT Jamshedpur slightly greater than NIT Silchar, slightly, बहुत ज़्यादा नहीं, स्लाइटली, क्योंकि जमशेदपुर में जान ही रहे कि इंडस्ट्रीज वगैरह ज़्यादा है तो Placement बहुत ईजिली हो जाता है वहाँ पे। और ओवरऑल कॉलेज काफ़ी अच्छी है। तो होपफुली आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। आप मुझे बताइएगा कि कॉलेज के बारे में आप लोगों को क्या चीज़ें अच्छी लगी, क्या चीज़ें बुरी लगी, और नीचे डिस्क्रिप्शन में बताइएगा कि आगे किसके ऊपर मैं वीडियो लेके आऊँ, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।